Welcome to Unique Web School. अगर आप लोग एक file sharing website create करना चाहते हो तो इस वीडियो आपके लिए, क्योंकि इस वीडियो के अंदर हम लोग ऐसे ही एक स्क्रिप्ट के बारे में आपको बताने वाले हैं और इसको इंस्टॉल करके आपको दिखाने वाले हैं। तो चलिए हम लोग आपको दिखाते हैं कौन सा स्क्रिप्ट और इसको कैसे इंस्टॉल करते हैं। इसके लिए हम लोग कैटकोनन का एक स्क्रिप्ट लिया है, आप लोग यहाँ पर देख सकते हो। इसका नाम है Filebob file sharing and store platform S S ready, ठीक है, इसका नाम है। और यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं इसका जो सेल है वो 400 प्लस सेल हो चुका है। आप लोग इजीली इसको परचेस करके आप लोग इंस्टॉल कर सकते हो और एक file sharing website create कर सकते हो। File sharing website create करके आप लोग बहुत सारा पैसा भी यहाँ से जनरेट कर सकते हो। इसके बारे में हम लोग डिटेल्स आपको बताएंगे, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में सारा डिटेल्स आपको मिल जाएगा। और इसका क्या क्या एड ऑन है वो भी यहाँ पर आपको मिल जाएगा। अगर आप लोग एड ऑन वगैरह को परचेस करना चाहते हो तो कर सकते हो। और डिस्क्रिप्शन में इसके अंदर क्या क्या फीचर है, क्या क्या मिलेगा, वो सारा चीज़ें आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा। पेमेंट गेटवे वगैरह सारा कुछ आपको यहाँ पर मिलेगा, ठीक है। तो ये सारा चीज़ें आप लोग चेक कर लीजिएगा। हम लोग डायरेक्ट इसका जो लाइव प्रीव्यू है उसको देख लेते हैं। इसके लिए लाइव प्रीव्यू में क्लिक करते हैं और इसका जो लाइव प्रीव्यू है वो आप लोग यहाँ पर देख सकते हो, नॉर्मल वर्जन, एस एस वर्जन। तो हम लोग यहाँ पर आ, जाते हैं, नॉर्मल वर्जन को ही देखते हैं। और इसका जो नॉर्मल वर्जन है इस तरह का इसका वर्जन है। इसमें लॉगिन करने का ऑप्शन है, साइन अप करने का ऑप्शन है और यहाँ पर लैंग्वेज चेंज करने का भी ऑप्शन है। आप लोग मल्टीपल लैंग्वेज यहाँ पर ऐड कर सकते हो। और यहाँ पर File Sharing यानी कि यहाँ पर अपलोड करने का ऑप्शन है, ठीक है। और यहाँ पर इस तरह का ऐड वगैरह आप लोग लगा सकते हो। अगर आप लोग चाहो तो यहाँ पर ऐड लगा सकते हो, यहाँ पर ऐड लगा सकते हो, जहाँ चाहो आप लोग इजीली यहाँ पर ऐड लगा के इनकम कर सकते हो। यहाँ पर ब्लॉग सेक्शन भी है, यहाँ पर देख सकते हो कोई भी ब्लॉग को अगर ओपन करना है तो इस तरह से ब्लॉग को आप लोग ओपन कर सकते हो। आप लोग इजीली या जो इसकी भी इसको परचेस कर सकते हो, परचेस करके आप लोग इंस्टॉल कर सकते हो, ठीक है। तो कैसे इसको इंस्टॉल करते हैं चलिए देखते हैं। इसके लिए इसको हम लोग कट कर देते हैं और हम लोग इसको इंस्टॉल करने के लिए सबसे पहले इसको परचेस करेंगे। परचेस करने के बाद इसको डाउनलोड कर लेंगे, ठीक है। तो मैं ऑलरेडी इसको डाउनलोड करके रखा हूँ, तो मैं जो डाउनलोड फाइल है उसको मैं ओपन करता हूँ। यहाँ पर है, तो ये रहा हमारा डाउनलोड फाइल, ये जिप फॉर्मेट में है। इसको हम लोग करेंगे अनजिप। तो अनजिप करने के लिए राइट बटन क्लिक कीजिए और यहाँ पर हम लोग विनजार के मदद से यहाँ पर स्टक करेंगे। तो हमारा ये स्टक हो चुका है, इसके अंदर हम लोग जाएंगे और यहाँ पर स्क्रिप्ट डॉट जिप फाइल है। तो ये जो फाइल है इसको हम लोग हमारा जो सर्वर है उसके अंदर अपलोड करेंगे। और यहाँ पर हमारा जो फाइल है अपलोड फाइल यानी कि अपडेट फाइल है ये रहा, और यहाँ पर डॉक्यूमेंट फाइल आपको मिलेगा। तो चलिए हम लोग यहाँ पर हमारा जो स्क्रिप्ट है इसको अपलोड कर देते हैं। इसके लिए हम लोग हमारा जो सिप है उसके अंदर आते हैं और यहाँ से हम लोग जाएंगे फाइल मैनेजर के अंदर। फाइल मैनेजर के अंदर आने के बाद हम लोग हमारा जो डोमेन है इसको ओपन कर लेते हैं। ये हमारा डोमेन है और इसी डोमेन के अंदर इसको हम लोग अपलोड कर देंगे।
तो यहाँ पर अपलोड बटन में क्लिक करते हैं और यहाँ पर सिलेक्ट फाइल और हमारा जो फाइल है इसको हम लोग सिलेक्ट कर देते हैं, ठीक है। अभी हमारा जो फाइल है वो यहाँ पर अपलोड होना स्टार्ट हो चुका है, आप लोग यहाँ पर क्लियरली देख सकते हो। हम लोग यहाँ पर थोड़ा सा वेट करेंगे इस फाइल को अपलोड होने में, उसके बाद इसकी जो नेक्स्ट प्रोसेस है वो हम लोग आपको देखेंगे, ठीक है। यहाँ पर आप लोग देख सकते हो हमारा जो स्क्रिप्ट है वो यहाँ पर अपलोड हो चुका है। अभी इसको हम लोग करेंगे अनजिप, ये जिप फॉर्मेट में है। तो इसको अनजिप करने के लिए यहाँ पर राइट बटन क्लिक कीजिए, एक्सट्रैक्ट में क्लिक कीजिए और एक्सट्रैक्ट फाइल में क्लिक कीजिए, तो आपका जो फाइल है वो यहाँ पर अनजिप हो जाएगा। तो थोड़ा सा यहाँ पर वेट करते हैं और हमारा जो फाइल है वो यहाँ पर अनजिप हो चुका है। आप लोग यहाँ पर क्लियरली देख सकते हो, ये सारा फाइल है। इसके अगर रिलोड करेंगे तो सारा फाइल हम लोग यहाँ पर देख सकते हैं। आप लोग अगर चाहो तो ये स्क्रिप्ट और जिप फाइल को आप डिलीट भी कर सकते हो। तो अभी हम लोग हमारा जो डोमेन है इसको ओपन कर लेते हैं, ठीक है। मैंने मेरा जो डोमेन है इसको ओपन कर रहा हूँ, ठीक है। ओपन करने के बाद इस तरह का ऑप्शन आएगा, यानी कि इंस्टॉल करने का ऑप्शन आएगा। और यहाँ पर आप लोग देख सकते हो सारा रिक्वायरमेंट वगैरह हमारा सही है। हम लोग नेक्स्ट बटन में क्लिक करेंगे कंटिन्यू में, ठीक है। कंटिन्यू में क्लिक करने के बाद यहाँ पर बहुत सारा फाइल को हम लोगों को परमिशन देना होगा। यहाँ पर सम परमिशन और मिसिंग, क्या परमिशन देना होगा, सेवन सेवन फाइव परमिशन देना होगा। तो चलिए देते हैं। सबसे पहले एडन को परमिशन देना है, ठीक है। तो यहाँ पर हम लोग एप्लीकेशन के अंदर जाते हैं और एडन को परमिशन डाल देते हैं। उसके बाद एडन के अंदर जाना है और यहाँ पर परमिशन डाल देना है। अभी बैक जाना है। उसके बाद यहाँ पर बूटस्ट्रैप, बूटस्ट्रैप कैश को परमिशन देना है। यहाँ पर बूटस्ट्रैप, उसके बाद इसका बूटस्ट्रैप कैश को परमिशन डाल देना है। ओके, बैक जाते हैं। ओके, एप्लीकेशन के अंदर। उसके बाद हम लोग स्टोरेज, उसके बाद स्टोरेज ऐप फ्रेमवर्क लॉक, ठीक है। यहाँ पर कहा गया स्टोरेज। ओके, उसके बाद इसके अंदर जाते हैं और यहाँ पर ऐप्स, ये तीनों को परमिशन डाल देना है, फ्रेमवर्क एंड यहाँ पर लॉक। ओके, डाल दिया। उसके बाद बैक जाते हैं। ओके, यहाँ से बैक जाते हैं। उसके बाद इमेज, उसके बाद इमेज। ओके, यहाँ पर हम लोग डाल देते हैं इमेज को परमिशन। मैं भी यहाँ पर नहीं है तो फोल्डर के अंदर जाते हैं और इमेज को परमिशन डाल देते हैं। इमेज के अंदर कौन सा फोल्डर को, ओके, इमेज के अंदर जाते हैं और ये वाला फोल्डर को भी परमिशन डाल देते हैं। उसके बाद यहाँ पर हम लोग जाते हैं अपलोड को परमिशन देने के लिए।
यहाँ पर अपलोड को भी परमिशन डाल देते हैं। उसके बाद इसको हम लोग रिलोड कर लेते हैं तो सारा परमिशन हमारा यहाँ पर इनेबल हो जाएगा। यहाँ पर जैसे तो सारा परमिशन हमारा यहाँ पर इनेबल हो चुका है। अभी हम लोग कंटिन्यू बटन में क्लिक करते हैं। कंटिन्यू बटन में क्लिक करने के बाद यहाँ पर हम लोगों को हमारा जो लाइसेंस की है वो यहाँ पर देना होगा। तो हमारा जो लाइसेंस की है वो यहाँ पर मैं डाल देता हूँ। ओके, यहाँ पर लाइसेंस की देने के बाद यहाँ पर वेरीफाई में क्लिक करना होगा। तो यहाँ पर मैं वेरीफाई में क्लिक कर देता हूँ और ये हमारा वेरीफाई हो चुका है। अभी हम लोग यहाँ पर हमारा जो डाटाबेस वगैरह है वो यहाँ पर डालने वाले हैं, ठीक है। तो इसके लिए सबसे पहले डाटाबेस को क्रिएट कर लेते हैं। तो डाटाबेस क्रिएट करने के लिए हम लोगों को यहाँ पर हमारा जो सी है उसके अंदर आना होगा। यहाँ से हम लोगों को डाटाबेस क्रिएट करना होगा। तो डाटाबेस क्रिएट करने के लिए थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन कीजिए और यहाँ पर आपको डाटाबेस ऑप्शन के अंदर यहाँ पर मैनेज माई डाटाबेस नाम का ऑप्शन दिखेगा। तो यहाँ पर आपको क्लिक करना होगा मैनेज माई डाटाबेस। तो यहाँ पर मैं क्लिक कर देता हूँ। मैनेज माई डाटाबेस में क्लिक करने के बाद यहाँ पर देख सकते हो क्रिएट न्यू डाटाबेस। तो आपका जो डाटाबेस है उसका नाम यहाँ पर आपको देना होगा। तो यहाँ पर मैं जो डाटाबेस है उसका नाम मैं कुछ भी दे सकता हूँ, आप लोग आपका हिसाब से डाटाबेस का नाम दीजिए। जैसे कि यहाँ पर मैं डाटाबेस का नाम देता हूँ वेब, ठीक है। तो आप लोग कुछ भी नाम दे सकते हो। उसके बाद क्रिएट डाटाबेस में क्लिक करना है। तो यहाँ पर मैं क्रिएट डाटाबेस में क्लिक कर देता हूँ और हमारा जो डाटाबेस है वो क्रिएट हो चुका है। अभी हम लोग यहाँ से गो बैक में क्लिक करेंगे। जैसे ही हम लोग गो बैक में क्लिक करेंगे हमारा डाटाबेस हम लोगों को यहाँ पर दिखेगा। लेकिन यहाँ पर डाटाबेस के यूज़र भी हम लोगों को क्रिएट करना है। तो इसके लिए थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन कीजिए और यहाँ पर जैसे तो एडिट यूज़र, तो यहाँ पर हम लोग देते हैं वेब यूज़र, ताकि मैं समझ सकूँ कि इस डाटाबेस का ये यूज़र नेम है, ठीक है। तो आप लोग यूज़र नेम भी कुछ भी दे सकते हो। उसके बाद यहाँ पर जनरेट पासवर्ड में क्लिक करते हैं और ये जो पासवर्ड है इसको कॉपी कर लेते हैं। कॉपी करके हमारा जो नोटपैड है इसके अंदर सेव कर देते हैं। उसके बाद यहाँ पर हम लोग I have copy use password में क्लिक कर देते हैं और यहाँ पर क्रिएट यूज़र में क्लिक कर देते हैं, ठीक है। तो हमारा जो डाटाबेस है वो भी यहाँ पर क्रिएट हो चुका है, सॉरी डाटाबेस यूज़र। अभी हम लोग गो बैक में क्लिक करेंगे। गो बैक में क्लिक करने के बाद हमारा जो डाटाबेस और डाटाबेस यूज़र है ये दोनों को कनेक्ट करना है। यहाँ पर जैसे तो कनेक्टेड नहीं है, तो ये दोनों को कनेक्ट करने के लिए थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन कीजिए और यहाँ पर हम लोग देखते हैं एडेड यूज़र टू डाटाबेस। तो यहाँ पर हम लोग सबसे पहले यूज़र को ऐड कर देते हैं वेब यूज़र, उसके बाद डाटाबेस को यहाँ पर ऐड कर देते हैं और यहाँ पर ऐड में क्लिक करना तो ये ऐड हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पर ऑल में क्लिक कर देना है, ऑल में क्लिक करना और सेव चेंज में क्लिक कर देना। तो यहाँ पर जैसे तो हमारा दोनों कनेक्ट हो चुका है। अभी ये दोनों को हम लोग कॉपी करके हमारा जो नोटपैड है इसके अंदर सेव करके रखेंगे।
हमारा जो डाटाबेस है और डाटाबेस यूज़र है, ये दोनों हमारा यहाँ पर क्रिएट हो चुका है, ठीक है। डाटाबेस क्रिएट करने के बाद यहाँ पर डाटाबेस होस्ट के अंदर लोकल होस्ट रहेगा, उसके बाद डाटाबेस यूज़र नेम, तो यहाँ पर हम लोग हमारा जो डाटाबेस यूज़र नेम है उसको कॉपी कर लेते हैं और यहाँ पर डालते हैं। उसके बाद यहाँ पर डाटाबेस नेम, तो हम लोग यहाँ पर डाटाबेस नेम को यहाँ से कॉपी कर लेते हैं। यहाँ से हम लोग डाटाबेस नेम को कॉपी कर लेते हैं। उसके बाद डाटाबेस नेम को डाल देते हैं। उसके बाद डाटाबेस पासवर्ड, तो ये रहा डाटाबेस पासवर्ड, इसको कॉपी कर लेते हैं और यहाँ पर डालते हैं। उसके बाद कंटिन्यू बटन में क्लिक करना है, तो यहाँ पर मैं कंटिन्यू बटन में क्लिक कर देता हूँ। तो यहाँ पर नेक्स्ट ऑप्शन जो है वो यहाँ पर ऑटो इंपोर्ट और यहाँ पर मैनुअल इंपोर्ट। मैनुअल इंपोर्ट के अंदर यहाँ पर आपको एसक्यूएल फाइल को डाउनलोड करके आपको यहाँ पर जाके P S P my admin के अंदर इंपोर्ट करना होगा। तो यहाँ पर हम लोग ऑटो इंपोर्ट करेंगे, इसके लिए यहाँ पर देते हैं और यहाँ पर इंपोर्ट नाउ में क्लिक कर देते हैं, ठीक है। जैसे ही हम लोग इंपोर्ट नाउ में क्लिक करेंगे तो हमारा सारा चीज़ें इंपोर्ट हो जाएगा। उसके बाद हमारा जो वेबसाइट का नाम है वो डालेंगे, तो हम लोग Unique Web School इसी को डाल देते हैं। तो आपका जो वेबसाइट नेम है वो डाल दीजिएगा। उसके बाद आपका यूआरएल ऑटोमेटिक आएगा। उसके बाद आपका फर्स्ट नेम, लास्ट नेम, ये सारा चीज़ें हम लोगों को देना होगा, ठीक है। तो लास्ट नेम, फर्स्ट नेम और ईमेल एड्रेस वगैरह डाल दिया है। उसके बाद एडमिन एरिया के अंदर लॉगिन करने के लिए ईमेल सॉरी पासवर्ड, तो इसी पासवर्ड को मैं डाल देता हूँ, बाद में मैं चेंज भी कर लूँगा, ठीक है। तो यहाँ पर मैं डाल दिया। उसके बाद फिनिश इंस्टॉलेशन में क्लिक करना है, ठीक है। तो यहाँ पर मैं फिनिश इंस्टॉलेशन में क्लिक कर देता हूँ और ये जो स्किप है वो हमारा इंस्टॉल फिनिश हो जाएगा। यहाँ पर इंस्टॉल फिनिश हो चुका है और यहाँ पर एडमिन एरिया के अंदर लॉगिन करने का ऑप्शन दिखा रहा है। तो फिलहाल के लिए हम लोग लॉगिन नहीं करेंगे, जस्ट हमारा जो डोमेन है इसको ओपन करके हमारा जो वेबसाइट है उसको देखेंगे कैसा हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पर देख सकते हैं ये हमारा वेबसाइट रेडी टू यूज़ हो चुका है। और हम लोग अगर चाहे तो यहाँ पर लोगो वगैरह ऐड कर सकते हैं और सारा चीज़ें हम लोग यहाँ पर कर सकते हैं, ठीक है। तो इस तरह का बेसिकली ये जो स्कीम है इसको आप लोग इंस्टॉल कर सकते हो। आई होप इस वीडियो को देखने के बाद आप लोग इजीली ये स्क्रिप्ट को इंस्टॉल कर सकते हो। फिलहाल इस वीडियो के अंदर इतना ही। इस वीडियो अगर आपको अच्छा लगा है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और हमारा जो Unique Web School YouTube channel है इसको सब्सक्राइब करके हमारे साथ बने रहिए। Thanks.